देश दुनिया की सारी बड़ी अपडेट के साथ आपके सामने मौजूद दोस्तों, चलेंगे सबसे पहले सबसे बड़ी खबर में आपको बताएंगे rahul gandhi को लेकर गलत इन्फॉर्मेशन फैलाई जा रही थी। बताएंगे आपको rahul gandhi ने पूरे bjp के IT cell को फिर से हैंग कर दिया है। दोस्तों बताएंगे क्या है पूरा मामला और किस तरीके से एक्सपोज किया है rahul gandhi ने और हरियाणा के चुनाव को लेकर congress party की जबरदस्त जीत होने वाली। बताएंगे ताजा सर्वे में भी इसी तरीके के संकेत दिए गए हैं और नीति आयोग की बैठक में विपक्ष के नेता मौजूद नहीं रहे, लेकिन जो एक नेत्री पहुंची उन्हीं को लेकर विवाद हो गया है। दोस्तों बताएंगे भारतीय जनता पार्टी के मंत्री आ गए थे डिफेंड करने के लिए और bjp के स्पोक पर्सन ने फिर से अहंकार दिखाते हुए मीडिया वालों को जोरदार तरीके से अटैक करते हुए गालियां भी दी है। दोस्तों बताएंगे कहां से जुड़ी बड़ी खबर सामने आ रही है और शरद पवार ने अमित शाह को उसी की भाषा में करारा जवाब दिया है। दोस्तों बताएंगे कौन से शब्द का इस्तेमाल उन्होंने किया है जो साफ तौर पर अमित शाह को काफी दुख दर्द देने वाला है। दोस्तों इसी के साथ में bjp के डेप्यूटी सीएम ने योगी आदित्यनाथ का कर दिया था अनऑफिशियल बहिष्कार। इसके बाद bjp ने भी माना है इसे पूरी तरीके से गलत। दोस्तों बताएंगे क्या है पूरा मामला, दबाव में है भारतीय जनता पार्टी और congress party के कई और नेता चुनाव को लेकर बड़ा ऐलान कर रहे हैं। दोस्तों और क्या नीतीश कुमार झारखंड का हवाला देकर मारेंगे पलटी, एक एक करके चलेंगे, सारी बड़ी खबरों की सारी बड़ी अपडेट आप तक पहुंचाएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप भी मानते हैं कि rahul gandhi के खिलाफ अब कोई प्रोपेगेंडा bjp का ठहर ही नहीं सकता और आने वाले दिनों के अंदर इसी तरीके का माहौल देखने को मिलेगा, तो इस वीडियो को लाइक करके लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर कमेंट बॉक्स में जय हिंद जय भारत जो लिखिएगा। दोस्तों चलते हैं सबसे पहले सबसे बड़ी खबर की तरफ, जहां पर rahul gandhi उत्तर प्रदेश पहुंचे थे अमित शाह के मामले को लेकर, मानहानि के मामले को लेकर उन्हें कोर्ट में पेश होना था, लेकिन इसके बाद उन्होंने फैसला लिया कि अब जब उत्तर प्रदेश आए हैं तो जनता से मुलाकात करते हैं। इसके बाद वो मोची का काम करने वाले राम चैत से मुलाकात करते हैं दोस्तों और उनसे सारी जानकारी लेते हैं और इसके बाद उनके दुख दर्द के बारे में भी rahul gandhi पूरी इंफॉर्मेशन लेते हैं दोस्तों और उनके थोड़े काम को भी सीखते हैं। इसके बाद सोशल मीडिया पर तस्वीरें शेयर की गई और भारतीय जनता पार्टी के लोग दावा करने लगे कि rahul gandhi ने उस मोची को कोई बेनिफिट नहीं दिया है। दोस्तों rahul gandhi से वो मदद मांग रहे थे लेकिन rahul gandhi ने मदद नहीं की है। इसके अगले ही दिन IT cell वालों का प्रोपेगेंडा पूरी तरीके से ध्वस्त हो गया है। दोस्तों rahul gandhi ने राम चैत को एक जूता सिलने वाली मशीन भेजी है, इसी के साथ में आर्थिक तौर पर भी उनकी मदद की गई है। दोस्तों कुल मिलाकर जो पूरे दिन प्रोपेगेंडा चलता रहा, एक दिन भारतीय जनता पार्टी IT cell के लोग लगे rahul gandhi की आलोचना करने के लिए और जगह जगह ये इन्फॉर्मेशन फैला दी गई। भारतीय जनता पार्टी का पूरा का पूरा तबका इसमें जुट गया दोस्तों और अब rahul gandhi की ओर से ये इन्फॉर्मेशन क्लियर कर दी गई है और तस्वीरें भी शेयर कर दी गई है जिसमें मोची के यहाँ सिलाई मशीन पहुंचा दी गई है, आर्थिक मदद भी कर दी गई है दोस्तों। यानी जो प्रोपेगेंडा bjp ने पूरी मशीनरी इस्तेमाल करके किया था, लोगों का अटेंशन खींचने की कोशिश की थी कि rahul gandhi ने उनकी मदद नहीं की है। अब जब लोग न्यूज में देखेंगे कि rahul gandhi ने तो बहुत बड़ी मदद की है, फाइनेंशियल सपोर्ट भी किया गया है, तो इस तरीके से rahul gandhi ने भारतीय जनता पार्टी के नेगेटिव कैंपेन को अपने पक्ष में पॉजिटिव कैंपेन में तब्दील कर दिया है दोस्तों। यही बड़ा कारण है कि congress party के पास इतना कमजोर IT cell होने के बावजूद congress party भारतीय जनता पार्टी से नैरेटिव छीन लेती है और खुद नैरेटिव सेट कर देती है। दोस्तों आपकी क्या राय है लिखकर जरूर बताएगा। चलते हैं एक और बड़ी खबर की तरफ, जहां पर हरियाणा के विधानसभा चुनाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी के लिए खतरे की घंटी बज रही है। इसमें कोई दो राय नहीं है। पिछली बार भारतीय जनता पार्टी ने हारते हारते आखिरकार चुनाव में कम सीटें के बावजूद सरकार बना ली थी। दोस्तों अब जो जानकारी सामने आ रही है उसके अनुसार इस बार भारतीय जनता पार्टी का सुपड़ा पूरी तरीके से साफ होने जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी चौंतीस से उनतालीस सीटों पर सिमटने जा रही है, इकतालीस बीजेपी को वोट शेयर मिलेगा और congress party को तैंतालीस से अड़तालीस सीटें मिलेंगी और चौवालीस परसेंट वोट शेयर मिलेगा और अदर्स को तीन से आठ सीटें मिलेगी। भारतीय जनता पार्टी हरियाणा के अंदर सर्वे में बुरी तरीके से हार रही है। दोस्तों, अगर आप भी मानते हैं कि ये आंकड़ा तो बहुत कम दिखाया जा रहा है, सिक्सटी प्लस का आंकड़ा रहेगा, क्योंकि पिछली बार जब चुनाव हुए थे तब congress party को हारता हुआ दिखाया जा रहा था और भारतीय जनता पार्टी को बंपर समर्थन मिलेगा, इस तरीके के दावे किए गए थे दोस्तों। लेकिन अंत में रिजल्ट क्या रहा? रिजल्ट में भारतीय जनता पार्टी पानी मांगती दिखाई दे रही थी और बहुमत के आंकड़े से बीजेपी नीचे आ गई और अब तो सर्वे के अंदर ही भाजपा को हारता हुआ बताया जा रहा है। तो फिर इसका मतलब है कि congress party बंपर समर्थन के साथ आगे बढ़ रही है। आपकी जो भी राय हो लिखकर जाएगा। साथ साथ नीति आयोग की सत्ताईस तारीख को बीते दिन बैठक हुई थी, प्रधानमंत्री modi के नेतृत्व में बैठक बुलाई गई थी दोस्तों। और इस बैठक के दौरान इंडिया गठबंधन की कई सारे मुख्यमंत्री अपने अपने राज्यों से मुलाकात करने के लिए भी नहीं पहुंचे दोस्तों, बैठक में नहीं पहुंचे, जिसमें सिद्धरमैया कर्नाटका के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन और रेवंत रेड्डी तेलंगाना के मुख्यमंत्री और सुखविंदर सिंह सुक्खू के साथ साथ पी विजयन केरल के, हेमंत सोरेन झारखंड के, भगवंत मान पंजाब के और अरविंद केजरीवाल नई दिल्ली के नहीं पहुंचे। इसके बाद साफ हो गया था कि इंडिया गठबंधन ने बहिष्कार कर दिया है दोस्तों। यहां तक कि एनडीए गठबंधन की ओर से नीतीश कुमार भी मौजूद नहीं रहे थे। लेकिन इस दौरान जो सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है वो ये कि नरेंद्र modi के नेतृत्व में बुलाई गई बैठक के दौरान ममता बनर्जी तो मौजूद रही, लेकिन वो बीच में मीटिंग छोड़कर चली गई। ममता बनर्जी ने आरोप लगाया कि उन्हें बोलने नहीं दिया गया, उनका माइक बंद कर दिया गया। उन्होंने कहा कि बैठक में विपक्ष की ओर से सिर्फ मैं शामिल हुई थी, बीजेपी के मुख्यमंत्रियों को बोलने के लिए दस से बीस मिनट का समय दिया जा रहा था, जबकि मुझे बोलने के लिए मात्र पांच मिनट का समय दिया गया और ज्यादा बोलने पर माइक बंद कर दिया गया। ममता बनर्जी के आरोप के बाद सरकार के लोग कहने लगे कि ये गलत आरोप है, ममता बनर्जी झूठ बोल रही है, माइक बंद नहीं किया गया था, हर मुख्यमंत्री को बोलने का समय दिया गया था, उन्हें झूठ पर आधारित नैरेटिव गढ़ने की बजाय सच बोलना चाहिए। कुल मिलाकर दोस्तों, एक विपक्ष के राज्य के मुख्यमंत्री अगर बैठक में जा रहे हैं तो उनको पूरा बोलने का मौका मिलना चाहिए, अगर बोलने का मौका नहीं मिल रहा तो साफ तौर पर नीति आयोग की कोई औचित्य नहीं है, क्योंकि कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को बढ़ाए जाना यानी आपसी सहयोग से लोगों के बीच में एक अच्छी सरकार को देना, ये सबसे बड़ा उद्देश्य है नीति आयोग का। इस उद्देश्य का औचित्य क्या है जब विपक्ष के लोगों को या तो बोलने का मौका नहीं दिया जाएगा या फिर उन्हें बॉयकॉट करने पर मजबूर कर दिया जाएगा। आपकी क्या राय है लिखकर बताएगा। नीति आयोग को लेकर अब भारतीय जनता पार्टी और विपक्ष आपस में भिड़ा पड़ा है दोस्तों। आप लोगों की जो भी राय हो लिखकर जरूर बताएगा। आपका क्या मानना है, क्या नीति आयोग का कोई औचित्य है या फिर योजना आयोग को फिर से लेकर आना चाहिए? साथ साथ भारतीय जनता पार्टी के स्पोक पर्सन साजिया इल्मी कैमरे पर इंडिया टुडे के पत्रकार के साथ दुर्व्यवहार करती पकड़ी गई है। दोस्तों आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी की स्पोक पर्सन है साजिया इल्मी, जो आम आदमी पार्टी छोड़कर बीजेपी में आई थी, उनको लगा कि भारतीय जनता पार्टी में उनको बड़े मौके दिए जाएंगे, लेकिन बीजेपी में भी केवल प्रवक्ता के तौर पर काम कर रही है। इंडिया टुडे के एक वीडियो जर्नलिस्ट है जिनके साथ हीटेड आर्ग्यूमेंट के बाद उन्होंने मारपीट की है। टीवी होस्ट के साथ हीटेड डिबेट हो गया था। अरुण पुरी जो आज तक चैनल के हेड है उनसे पूछा जा रहा है, कहा जा रहा है कि इंडिया टुडे आज तक आपका चैनल है, क्या आप भारतीय जनता पार्टी के सामने इतनी बुरी तरीके से झुक गए हैं? क्या आप बीजेपी के नेता के द्वारा इस तरीके से हाथापाई और गाली गलौज को लेकर भी एक कड़ा स्टैंड नहीं ले सकते? कुल मिलाकर दोस्तों भारतीय जनता पार्टी और मीडिया के बीच के साठगांठ के बाद अब ये जो खुलासा हो रहा है, इससे साफ समझ में आता है कि बीजेपी के लोग मीडिया वालों को अपना खिलौना समझते हैं, शायद इसीलिए जब मन करता है पीट देते हैं, जब मन करता है तब गाली देने लगते हैं। आपकी जो भी राय हो लिखकर जरूर बताएगा दोस्तों। क्या ऐसा ही गोदी मीडिया वालों के साथ बीजेपी के नेताओं को करना चाहिए? क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के लोगों को लगता है कि गोदी मीडिया उनके खिलाफ तो कुछ बोलेगी नहीं, क्योंकि उनको पूरी तरीके से फंडिंग मिलती है, शायद इसीलिए भाजपा के नेता इस स्तर पर उतर जाते हैं। साथ साथ एनसीपी के नेता शरद पवार ने गृह मंत्री अमित शाह पर निशाना साधा है। आपको बता दें कि पवार महाराष्ट्र की राजनीति के वरिष्ठ नेता है दोस्तों। इसके बावजूद अमित शाह की ओर से जिस शब्द का इस्तेमाल किया गया तो उनको भ्रष्टाचार का किंग पिन बताया गया था, मुख्य बिंदु बताया गया था। तो अब पवार ने भी उसी भाषा में करारा जवाब देते हुए कहा कि कुछ दिनों पहले गृह मंत्री ने मेरे खिलाफ कुछ बातें कही थी, मैं उन्हें याद दिला दूं कि आज जो आदमी देश का गृह मंत्री है वह ऐसा व्यक्ति है जिसने गुजरात के कानून का दुरुपयोग किया। इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने उसे तड़ी पार यानी राज्य से बाहर कर दिया था। अमित शाह 2010 में सोहराबुद्दीन शेख फर्जी एनकाउंटर मामले में दो साल के लिए राज्य से बाहर कर दिए गए थे और इसके बाद 2014 में इस मामले में बरी कर दिया गया था। दोस्तों, यानी भारतीय जनता पार्टी सरकार बनने के बाद बरी कर दिया गया था। यानी सारे सारों में शरद पवार ने भी अपने तरीके से करारा जवाब दिया है। दोस्तों, आपकी क्या राय है लिखकर जरूर बताएगा। चलते हैं एक और बड़ी खबर की तरफ, जहां पर भारतीय जनता पार्टी के उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बड़ी बैठकें बुलाई थी, लेकिन बैठकों में डिप्टी सीएम के नहीं जाने के बाद माना जा रहा था कि बीजेपी में कलेश इतने ज्यादा बढ़ गए हैं कि अब डिप्टी सीएम ने मुख्यमंत्री के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। दोस्तों, ऐसे में भारतीय जनता पार्टी के हाईकमान ने भी डिप्टी सीएम के भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के बैठक में नहीं जाने को लेकर नाराजगी जाहिर की है और मीडिया में दावा किया जा रहा है कि modi और शाह भी नाराज है। दोस्तों, लेकिन क्या आपको लगता है कि उत्तर प्रदेश के अंदर भारतीय जनता पार्टी के डिप्टी सीएम इतना बड़ा कदम उठाएंगे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के खिलाफ अगर उनको केंद्र से सपोर्ट नहीं मिल रहा तो? ये साफ तौर पर दोस्तों मीडिया में हेडलाइंस मैनेजमेंट करने के लिए बुलवाया जा रहा है कि modi और शाह नाराज थे। इसका साफ मतलब यह है कि केंद्र से इन लोगों को सपोर्ट मिल रहा है और ये योगी आदित्यनाथ के खिलाफ मोर्चा खोल रहे हैं और हेडलाइंस मैनेजमेंट के नाम पर इस तरीके की बातें की जा रही है ताकि माहौल को शांत रखा जाए भारतीय जनता पार्टी के अंदर। लेकिन कब तक ऐसा किया जाएगा, सबसे बड़ा सवाल है दोस्तों। वहीं पर congress party के नेता चौधरी बीरेंद्र सिंह का ऐलान, कहा नहीं लड़ेंगे हरियाणा का विधानसभा चुनाव, बेटे के लिए सीट की दावेदारी कर रहे थे। दोस्तों, पत्रकारों से बातचीत के दौरान congress party के नेता बीरेंद्र सिंह ने कहा कि मैं खुद चुनाव नहीं लड़ूंगा, लेकिन मेरे बेटे जो हिसार से पहले सांसद रहे थे बृजेंद्र, उसने उचाना विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ने के लिए अपनी उम्मीदवारी दायर कर दी है, जहां से मैं पांच बार और मेरी पत्नी एक बार विधायक चुनी गई है। कुल मिलाकर congress party की ओर से वो खुद चुनाव नहीं लड़ेंगे, उनके बेटे को मैदान में उतारने वाले। साथ साथ झारखंड चुनाव को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बैठक की है। ग्यारह सीटों पर उम्मीदवार उतारने की तैयारी कर रही है जनता दल यूनाइटेड। दोस्तों, आपको बता दें कि झारखंड के अंदर अगले दो से तीन महीनों के अंदर विधानसभा के चुनाव होंगे। जनता दल यूनाइटेड ने अपनी तैयारियां शुरू कर दी है। इसी सिलसिले में जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के आवास पर आयोजित बैठक में हिस्सा लेते हुए पार्टी के झारखंड के प्रदेश अध्यक्ष सांसद महतो ने शनिवार को पटना में जानकारी दी है कि ग्यारह सीटों पर जनता दल यूनाइटेड चुनाव लड़ेगी। दोस्तों, यानी भारतीय जनता पार्टी से ग्यारह सीटें क्लेम की जाएगी। अगर bjp ग्यारह सीटें नहीं देती तो जानते हैं आपकी जनता दल यूनाइटेड फिर क्या करेगी, फिर अलग से चुनाव लड़ना पड़ेगा दोस्तों। और बिहार में भी गठबंधन पर बुरी तरीके से फर्क पड़ने वाला है, क्योंकि जनता दल यूनाइटेड अपना विस्तार झारखंड के अंदर भी चाहती है। आज के टाइम में आरजेडी जनता दल यूनाइटेड के कंपेयर में काफी ज्यादा बड़ी पार्टी है झारखंड के अंदर और जनता दल यूनाइटेड ये कभी बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। इसीलिए भारतीय जनता पार्टी से ग्यारह सीटों की दावेदारी की जा रही है। लेकिन राज्य में ग्यारह सीटें तो भारतीय जनता पार्टी झारखंड की लोकल पार्टी जिसके साथ bjp का अलायंस है उसको भी नहीं देगी, तो इनको देने का तो कोई मतलब ही नहीं है। तो अब नीतीश कुमार को तय करना है कि वो जिस झारखंड के चुनाव के लालच में भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलकर चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं बिहार को लेकर भी, तो क्या अब वो अपने फैसले को बदलेंगे और बिहार में सरकार परिवर्तन करेंगे? क्योंकि झारखंड के अंदर तो उनको ग्यारह सीटें चुनाव लड़ने के लिए मिलना ही संभव नहीं है। आपकी जो भी राय हो दोस्तों लिखकर जरूर बताएगा। चलते हैं एक और बड़ी खबर की तरफ, जहां पर जयराम रमेश बोले, कहा दस साल पहले स्थापित होने के बाद से नीति आयोग प्रधानमंत्री ऑफिस का एक अटैच ऑफिस रहा है। यह नॉन बायोलॉजिकल प्राइम मिनिस्टर के लिए ढोल पीटने वाले तंत्र के रूप में काम करता रहा है। किसी भी रूप में इसे सहकारी संघवाद को मजबूती नहीं प्राप्त होती है। इसका काम केवल एक तरीके का स्पष्ट रूप से पक्षपातपूर्ण भरा है। यह प्रोफेशनल और स्वतंत्र तो बिल्कुल भी नहीं है। यह अलग तरह के असहमतियों से भरा सभी तरह के दृष्टिकोणों को दबा देते हैं, जो एक खुले लोकतंत्र के लिए मूल तत्व है। कुल मिलाकर दोस्तों, जिस तरीके से इस बार नीति आयोग का विरोध किया जा रहा है तो यह बात स्पष्ट हो गई है कि नीति आयोग वर्सेस योजना आयोग की डिबेट फिर से चालू कर दी गई है। दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी जो पिछले दस साल में नीति आयोग के लिए ढोल पीट रही थी कि यह नया परिवर्तन लाया गया, इससे देश में आर्थिक विकास होगा तो अब सारे आंकड़े जारी किए जा रहे बताया जा रहा है कि जब राज्यों के बीच में समन्वय स्थापित के लिए नीति आयोग काम नहीं कर पा रहा और विकास दर नहीं बढ़ा पा रहा, फिर नीति आयोग की ज़रूरत ही क्यों है? क्योंकि इससे अच्छा काम तो योजना आयोग कर रहा था। साथ साथ दोस्तों, महाराष्ट्र के पूर्व पुलिस महानिदेशक संजय पांडे ने शुक्रवार को घोषणा की है कि वो राज्य में आगामी विधानसभा चुनाव मुंबई के वर्सोवा विधानसभा से लड़ेंगे। पांडे ने कहा कि वह निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर चुनाव लड़ेंगे। पांडे ने पीटीआई भाषा से कहा कि मैं लंबे समय से सक्रिय राजनीति में आने के बारे में सोच रहा था, लेकिन इस बार यह तय कर लिया गया है। loksabha को भी लेकर उन्होंने कहा कि मैंने कोशिश की थी, लेकिन ये संभव नहीं हो पाया। पांडे मुंबई उत्तर पश्चिम सीट से निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर loksabha का चुनाव लड़ना चाह रहे थे, लेकिन इस इलाके के लोगों की मांग पूरी नहीं हो पाई और इसके पीछे कई बड़े कारण रहे हैं। कुल मिलाकर दोस्तों, पुलिस कमिश्नर रहे हैं एक छोटे कार्यकाल के लिए, लेकिन वो कहते हैं कि मैं नागरिकों को प्राथमिकता देने वाले दृष्टिकोण के साथ आगे बढ़ना चाहता हूँ। अगर वो निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे तो इससे महाविकास अघाड़ी गठबंधन और महायुति दोनों को तगड़ा झटका लग सकता है, क्योंकि इस सीट पर दोनों महागठबंधन के जीतने की संभावनाएँ रहती है। इसी के साथ में दोस्तों, हरियाणा विधानसभा चुनाव से पहले congress party ने ओबीसी कार्ड खेला है। हुड्डा बोले, कहा सरकार बनी तो जातीय जनगणना कराएँगे। भाजपा सीएम बना ओबीसी वोटों को साधने का प्रयास कर रही है और क्रीमी लेयर की सीमा भी बढ़ाई गई है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वोट अपने खाते में लेकर आया जाए। लेकिन congress party भी वादा कर रही है और राज्य के अंदर पंद्रह परसेंट आरक्षण बढ़ाया जाएगा। कुल मिलाकर दोस्तों, ये वादा जो congress party ने किया है, क्या इससे फ़र्क पड़ेगा या फिर भारतीय जनता पार्टी जो ओबीसी समाज को लेकर दावा कर रही है उससे कुछ अंतर होगा? आपकी जो भी राय हो लिखकर ज़रूर बताएगा। चलते हैं एक और बड़ी खबर की तरफ़, जहाँ पर पूर्व सांसद और केंद्रीय मंत्री रही मेनका गांधी साल 2024 इस साल के loksabha चुनाव में बुरी तरीके से चुनाव हार गई। उन दिग्गज नेताओं में शामिल हुई है जो bjp के बड़े बड़े पदों पर रहे हैं और इसके बावजूद उनको चुनाव में हार का सामना करना पड़ा। दोस्तों, कई बार संसद में जीत कर आई, यहाँ तक कि सपा और बीएसपी के गठबंधन बनने के बावजूद मेनका गांधी को जोरदार जीत मिली थी और इस बार Samajwadi Party और congress party ने मिलकर पूरी तरीके से खेला कर दिया। दोस्तों, सुल्तानपुर से अपने प्रतिद्वंदी और सांसद राम भुआल निषाद को लेकर अब कोर्ट चली गई है। मेनका गांधी जानकारी के मुताबिक पूर्व केंद्रीय मंत्री सुल्तानपुर की पूर्व bjp की सांसद मेनका गांधी ने लखनऊ हाईकोर्ट के अंदर सुल्तानपुर loksabha चुनाव में सांसद चुने गए राम भुआल निषाद के चुनाव को चुनौती दी है। हाईकोर्ट में की गई याचिका दाखिल और मेनका गांधी ने सपा सांसद का निर्वाचन रद्द करने की मांग करते हुए कहा है कि राम भुआल निषाद पर बारह मुकदमे दर्ज है, मगर उन्होंने चुनाव आयोग में दिए गए हलफनामे में केवल आठ मुकदमों का ज़िक्र किया हुआ है। मेनका गांधी नहीं बचा पाई अपनी सीट, तैंतालीस हज़ार वोटों से उनको हार का सामना करना पड़ा था दोस्तों, और छह महीने के अंदर इलेक्शन को चैलेंज किया जाता है तो अब चैलेंज करके उन्हें लग रहा है कि हाईकोर्ट कोई अलग फैसला लेगा और सांसदी रद्द अगर हो जाएगी Samajwadi Party के सांसद की तो फिर मेनका गांधी को दोबारा चुनाव जीतने का मौका मिलेगा दोस्तों। हालाँकि उनको पता होना चाहिए कि जनता ने अगर एक बार सपा को वोट दिया है तो फिर से वो सपा सांसद को ही जिताएँगे।
चाहे हाई कोर्ट से कुछ भी निर्णय सामने आ जाए दोस्तों, क्योंकि उपचुनाव को लेकर कई बार बीजेपी के लोग धोखे में रहते हैं कि जनता वापस उनको चुन लेगी, लेकिन हिमाचल प्रदेश के अंदर जनता ने स्पष्ट कर दिया था कि चाहे कितनी भी बार री इलेक्शन करा लिया जाए, अंतोगत्वा जनता रिज़ल्ट वही देगी जो उन्होंने पहले दिया था। हालाँकि सुल्तानपुर में ऐसा कुछ होने वाला नहीं है दोस्तों, इस तरीके के कई मामले अभी भी देश में कई जगह चल रहे हैं। कोई इतना बड़ा मुद्दा नहीं है कि इस पर संसद के सदस्यता रद्द कर दिया जाए। साथ साथ इलेक्शन अगर आज दिल्ली में हो जाते हैं तो किस तरीके का रिज़ल्ट रहेगा दोस्तों, तो इस पर अब जनता ने अपना रिस्पॉन्ड करना शुरू कर दिया है। जी न्यूज़ और आईसीपीएल का सर्वे बताया जा रहा है, सोशल मीडिया पर शेयर किया जा रहा है यह आंकड़ा। इसके अनुसार आम आदमी पार्टी प्लस को बासठ परसेंट से ज़्यादा वोट मिल सकता है, भारतीय जनता पार्टी प्लस को अड़तीस परसेंट के आसपास वोट मिल सकता है। यानी बासठ परसेंट वोट अगर राज्य में कोई पार्टी इकट्ठा कर रही है तो इसका सीधा मतलब यह है कि वो एक तरफा चुनाव जीत रहे हैं राज्य में, उनके सामने कोई मुकाबला ही नहीं है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जेल में बंद है, इसके बावजूद जनता में अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी को लेकर एक पॉजिटिव रवैया देखने को मिल रहा है दोस्तों। तमाम सर्वे भी इसी ओर इंगित कर रहे हैं और हरियाणा के अंदर भी सत्ता परिवर्तन के संकेत मिल ही रहे हैं। तो दो राज्यों के अंदर बीजेपी के लिए भी चुनाव जीतना लगभग असंभव है, दिल्ली हो या फिर हरियाणा, दोनों जगह एक ही तरीके के संकेत मिल रहे हैं। साथ साथ केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल का कहना है कि नीति आयोग की मीटिंग के बीच बैठक को छोड़कर चली गई ममता बनर्जी और पश्चिम बंगाल के लोगों का नुकसान इससे हुआ है। साथ साथ दोस्तों, महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव से पहले एनसीपी गुट को एक और तगड़ा झटका लगा है। बताया जा रहा है कि एनसीपी के बड़े मुस्लिम चेहरों में से एक बाबा जानी दुरानी जल्द ही शरद पवार गुट में शामिल हो सकते हैं। उन्होंने संभाजी नगर में शरद पवार से मुलाकात की है दोस्तों। आने वाले दिनों को लेकर पूरी रूपरेखा धीरे धीरे तय होती नज़र आ रही है। शरद पवार से मुलाकात के बाद बाबा जानी ने एनसीपी के कई बड़े नेताओं के अजित पवार से नाराज़ होने का दावा किया है। बाबा जानी दुरानी इस वक्त अजित पवार गुट के परभनी ज़िले के अध्यक्ष और विधान परिषद के सदस्य हैं। उनका कार्यकाल कुछ दिनों के बाद खत्म भी होने वाला है। प्रदर्शनकारियों ने किया था विरोध। संभाजीनगर में मराठा समुदाय के लोगों ने शरद पवार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया था। प्रदर्शनकारियों ने रामा होटल में नारे लगाए थे, जहाँ पर पवार ठहरे हुए थे। प्रदर्शनकारी शरद पवार से मिलना चाहते थे। मराठा प्रदर्शनकारियों ने शरद पवार से मुलाकात नहीं होने को लेकर विरोध किया है। वो कह रहे हैं कि शरद पवार को अपना स्टैंड क्लियर करना चाहिए। कुल मिलाकर दोस्तों, अजित पवार गुट के और भी कई सारे नेता शरद पवार गुट में शामिल होंगे, तो ये बात धीरे धीरे करके स्पष्ट हो गई है कि अजित पवार के पास अब कुछ नहीं बचेगा। वो भारतीय जनता पार्टी के लिए केवल नाम मात्र की एनसीपी का समर्थन लेकर आएँगे। आप लोगों की जो भी राय हो लिखकर जाएगा। साथ साथ छत्तीसगढ़ के बालोद के पूर्व विधायक भैया राम सिन्हा पर गुरूर पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर ली है। इनके खिलाफ घर में घुसकर मारपीट, बलवा सहित विभिन्न धाराओं में मामला दर्ज किया गया है। अपराध पंजीबद्ध किया गया है। पूर्व विधायक भैया राम सिन्हा को गुरूर पुलिस के विवेचना के दौरान सहयोग करने के लिए नोटिस भी भेजा गया है। दोस्तों, छत्तीसगढ़ के congress party के पूर्व विधायक पर एफआईआर दर्ज की गई है। हालाँकि छत्तीसगढ़ के अंदर विपक्ष के लोग इसे जानबूझकर की जा रही कार्रवाई बता रहे हैं। साथ साथ हेमंत सोरेन की जमानत को चुनौती देने वाली ईडी की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट उनतीस तारीख को फैसला लेगी। दोस्तों, उनतीस तारीख यानी कल इस पूरे मामले पर एक बार फिर से विचार किया जाएगा। आठ जुलाई को याचिका दायर की गई थी, जो जस्टिस बी आर गवई और जस्टिस के वी विश्वनाथ के समक्ष ये सूचीबद्ध की गई है। झारखंड हाईकोर्ट के सिंगल बेंच ने अट्ठाईस जून को हेमंत सोरेन को कुछ शर्तों के साथ रेगुलर बेल दे दी थी। हाईकोर्ट ने अपने फैसले में कहा था कि ये पूरा मामला संभावनाओं पर आधारित है। इस केस में ईडी ने अब तक इस बात का कोई पक्का सबूत पेश नहीं किया है कि 8.86 एकड़ ज़मीन के कब्जे में हेमंत सोरेन की कोई सीधी भूमिका है या नहीं है। हेमंत सोरेन बार बार बीजेपी को चुनौती देते हुए कह रहे हैं कि अगर वो सबूत देते तो वो राजनीति छोड़ देंगे, यानी हेमंत सोरेन बार बार ये चुनौती दे रहे हैं और बीजेपी के लोग इसे स्वीकार करने को तैयार नहीं है। दोस्तों, ईडी की ओर से भी कोई ऐसे सबूत नहीं दिए जा रहे जिससे कहा जा सके कि हेमंत सोरेन पूरे मामले को लेकर अपराधी है और इनडायरेक्ट तरीके से भी अपराधी कहने के लिए एक सबूत होना चाहिए, ऐसा कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है। आप लोगों की जो भी राय हो लिखकर जो बताएगा, क्या उनतीस तारीख को निर्णय हेमंत सोरेन के पक्ष में होगा या ईडी के पक्ष में होगा? दोस्तों, इसी के साथ में भारतीय जनता पार्टी अल्पसंख्यक मोर्चा के प्रदेश प्रभारी जोसेफ जॉन हॉकिंस ने Congress पर आरोप लगाया है कि Congress तुष्टिकरण की राजनीति करती है। यदि बीजेपी को तुष्टिकरण करना होता तो अल्पसंख्यक मोर्चा ही नहीं बनाते। उन्होंने कहा कि अल्पसंख्यक मोर्चा के अलावा छह मोर्चे हैं, सबको साथ लेकर पार्टी चलती है। उन्होंने कहा कि हमारा नारा है सबका साथ, सबका विकास। देश में सबको पूर्व राष्ट्रपति अब्दुल कलाम के संदेश एक भारत, एक भारतीय की तरह रहना चाहिए। भाजपा अल्पसंख्यक मोर्चा की ओर से देश भर में मिसाइल मैन पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम की पुण्यतिथि पर श्रद्धांजलि कार्यक्रम आयोजित किए गए। राजस्थान में बीजेपी अल्पसंख्यक मोर्चा की ओर से प्रदेश के सभी जिलों में पुण्यतिथि कार्यक्रम आयोजित किए गए। मोर्चा के राष्ट्रीय कार्यकारिणी के सदस्य और प्रदेश के प्रभारी जोसेफ जॉन हॉकिंस जयपुर पहुँचे। हॉकिंस ने प्रदेश पदाधिकारियों के साथ बैठक की है और कलाम को पुष्पांजलि अर्पित की है। दोस्तों, कुल मिलाकर भाजपा राजनीतिक तुष्टिकरण की राजनीति करती तो अल्पसंख्यक मोर्चा नहीं बनाती। इस तरीके की टिप्पणियाँ करके भारतीय जनता पार्टी के लोग माइनॉरिटी के बीच में अपनी पैठ को मज़बूत करना चाहते हैं। हालाँकि सबको पता है कि भारतीय जनता पार्टी में जो अल्पसंख्यक मोर्चा है उसका काम क्या है और अल्पसंख्यक मोर्चा कितना एक्टिव है और कितना बीजेपी में उसको सम्मान मिलता है। साथ साथ शांति धारीवाल के सदन में अपशब्द बोले जाने को लेकर राजनीति गर्मा गई है। दोस्तों, राजस्थान की सियासत बीजेपी ने की है माफ़ी की मांग। राजस्थान विधानसभा में शांति धारीवाल के अपशब्द बोले जाने का यह पूरा मामला है। इसी के साथ में बिहार के सब दुष्ट जातिवादी लोग पूर्णिया में तनिष्क शोरूम में हुई लूट के पीछे सांसद पप्पू यादव को जिम्मेदार बता रहे हैं। सोशल मीडिया पर लोगों ने इस तरीके से पप्पू यादव को निशाने पर लिए जाने को लेकर आपत्ति ज़ाहिर की है। दरअसल दोस्तों, जिस तरीके से पूर्णिया के अंदर जनता ने वोट किया और भारतीय जनता पार्टी और उसके सहयोगी को बुरी तरीके से चुनाव में हरा दिया और इसके बाद पप्पू यादव निर्दलीय तौर पर चुनाव जीत गए, क्योंकि वो जनता के बीच में रहते हैं, जनता के हितों की बात करते हैं। लेकिन पप्पू यादव को लेकर एक तमगा लगाने की कोशिश की जाती है कि उनके कारण ऑर्डर की स्थिति पूरे क्षेत्र में बिगड़ रही है। दरअसल दोस्तों, पूर्णिया के तनिष्क के अंदर लूटपाट का मामला सामने आया है, यानी ज्वेलरी के शॉप में लूटपाट का मामला सामने आया। तो अब आरोप लगाया जा रहा है कि क्योंकि पूर्णिया की जनता ने पप्पू यादव को चुना है, इसीलिए कानून व्यवस्था खराब हो गई है। हालाँकि उनको सबसे पहले अपने एनडीए सरकार से सवाल पूछना चाहिए। राज्य में नीतीश कुमार और बीजेपी के लोग सरकार चला रहे हैं, गृह मंत्रालय उनके पास है, पूरी पुलिस फोर्स उनके पास है, पूरा लॉ एंड ऑर्डर की व्यवस्था उनके पास है। इसके बावजूद पप्पू यादव को इसके लिए जिम्मेदार बताया जा रहा है। दोस्तों, अगर आप भी मानते हैं कि पप्पू यादव की सफलता को जो स्टेब्लिश पार्टियाँ हैं, जो स्थापित पार्टियाँ हैं, वो लोग बर्दाश्त नहीं कर पा रही है, क्योंकि एक नेता जो जनहित की बात करता है, लोगों से मुलाकात करता है और जब उसको जनता ने समर्थन भी दे दिया तो इस तरीके की सारी भ्रांति टूट गई कि जनता के बीच में रहने पर भी जनता वोट नहीं देती, बल्कि पप्पू यादव ने साबित कर दिया कि अगर जनता के बीच में रहेंगे और पाँच साल काम करेंगे तो जाति से ऊपर उठकर लोग वोट करते हैं और एक तरफा चुनाव जितवा देते हैं। साथ हरियाणा में loksabha चुनाव में हार के बाद भारतीय जनता पार्टी ने संगठन में सर्जरी की है। प्रदेश बीजेपी ने अब छह जिलों के अध्यक्ष बदल दिए हैं। इसके अलावा चार जिलों के प्रभारियों पर भी गाज गिरी है। भारतीय जनता पार्टी जो loksabha की पाँच सीटें हार गए, उसके सारे के सारे प्रदेश नेतृत्व को बदल दिया गया है, उसके अध्यक्षों को बदल दिया गया है। बीजेपी ने हिसार के जिला अध्यक्ष आशा खदीर को हटा दिया, उनकी जगह अशोक सैनी को नया जिला अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। जिंद ज़िले के अंदर राजू मोर की जगह तेजेंद्र ढुल को ज़िम्मेदारी दी गई है। इसी तरीके से और भी कई बड़े बदलाव किए गए हैं। क्या इन बदलावों से कुछ होगा, ये बड़ा सवाल है। साथ साथ रेवाड़ी में धन्यवादी कार्यकर्ता सम्मेलन का आयोजन किया गया। भूपिंदर सिंह हुड्डा के नेतृत्व में इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। पार्टी के बड़े नेता मौजूद रहे दोस्तों और उन्होंने अपने तरीके से पार्टी को कैसे आगे ले जाना है इसे लेकर डिटेल में जानकारी दी है और इन्फॉर्मेशन शेयर करते हुए कई और मुद्दों पर चर्चा की गई है। साथ साथ महँगाई, बेरोजगारी सबसे बड़ी चुनौती है, इस पर लगाम लगनी चाहिए। चुनाव में बीजेपी को दंडित करती रहेगी जनता। इसी तरीके से अगर महँगाई और बेरोजगारी पर इन्होंने रोक नहीं लगाई तो साथ साथ rahul gandhi का नया ठिकाना बंगला नंबर पांच, Priyanka Gandhi उनका घर देखने के लिए पहुँची है। हालाँकि अभी तक कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं किया गया है, लेकिन बार बार अगर नेता पहुँच रहे हैं उस घर को देखने के लिए तो उम्मीद की जा रही है कि शायद rahul gandhi को यह पसंद आ चुका है और वो जल्द इसका अनाउंसमेंट कर दे कि वो इसी घर में रहेंगे। साथ साथ दोस्तों हरियाणा को लेकर congress party ने कई बड़े वादे किए हैं। सबसे पहला वादा है फ्री इलेक्ट्रिसिटी का, मुफ़्त में बिजली का, और 300 यूनिट तक मुफ़्त बिजली मिलेगी और सब्सिडी वाले गैस के सिलेंडर मिलेंगे पांच सौ रुपए के, और ओल्ड एज की जो पेंशन है उसको छह हज़ार रुपए बढ़ाकर कर दिया जाएगा। मेडल लाओ नौकरी पाओ स्कीम को फिर से राज्य के अंदर लागू किया जाएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा एथलीट्स एक बार फिर से हरियाणा से निकल कर आए और खेलों में अपना नाम आगे करे, प्रगति करे। साथ साथ दोस्तों सुप्रिया श्रीनेत बोली, कहा नरेंद्र modi ने कहा था 2022 तक भारत कुपोषण से मुक्त हो जाएगा और इंडिया के मेल न्यूट्रिशन को लेकर रिपोर्ट आई है 26 जुलाई 2024 को। इसमें बताया गया है कि 17 परसेंट बच्चे भारत के अंदर अंडर वेट हैं, 36 परसेंट स्टंटेड है और 6 परसेंट वास्टेड है, यानी यानी बड़े स्तर पर कुपोषण आज भी भारत के अंदर व्याप्त है। दोस्तों अगर आप भी मानते हैं कि गंभीर विषय है और modi ने जो वादा किया था वो केवल फिर से जुमला साबित हुआ है और लोगों के क्योंकि हेल्थ से जुड़ा हुआ मामला है तो काफी सेंसिटिव ये मुद्दा है जिस पर bjp के लोगों को जवाब देना चाहिए और सदन के अंदर उनकी जवाबदेही तय होनी चाहिए। साथ साथ बागियों से निपटने के लिए शिरोमणि अकाली दल ने प्लानिंग बनाई है। अब असहमतियों को दूर करने के लिए बागी गुटों से बातचीत की एक प्रक्रिया शुरू की जा रही है। देखते हैं इससे कितना लाभ मिल पाएगा। अभी जानकारी से जुड़ी आती रहेगी, आप लगातार पहुंचाते रहेंगे। जुड़े रहने के सभी दोस्तों, भाइयों, बहनों, मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका अपना चैनल जय हिंद जय भारत। ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद।